जिलामत्स अधिकारी हैं और सुल्तानपुर में जिलामत्स विभाग में कौन-कौन सी योजनाये चल रही हैं और उस योजनाओं में आम जनता को क्या फायदा है उसके बारे में बताएं जनतांपुर में अन जनताओं की तरह इस समय वरत्मान में मस्द प्रालन की ज़ईनाये चल रही हैं धिसमें बहुत पोटेंचियल हैं और इसमें भी हम चाहते हैं कि जादध्स-ज़्यदा लोग इसका अधिकादे प्लाव पाएं और जन्पद में इसमें आवेदन भी आ रहे हैं, आनलाइन आवेदन किया जा रहा है, फिश्री.UP.GOV.U. पर आप आनलाइन आवेदन कर सकते हैं, जैसे किसी मस्कॉलों को कोई समस्या आती है तो आप कार्याले में भी संपत कर सकते हैं, प्रधान मंत्री मस्कॉल्पदा पृष्षा सफया और वहाओं या पास मद्धाकार आर्याश हैं और बैक्तयाड आरयस हमारे पास है, तो कुल में बिलाकर कि हमारे पास इसमें 50,000 बैक्तयार से लेकर के 50,000 का प्रोजेक्ट और शाड़े साथीच लाग का लगू आरयस है, और पचास लाग का मद्धाकार कम अस्थान पर 0.10 हेक्टेर में ही बैक्याड़ा फ्लाक हमारे पास बनाया जा रहे हैं जो कि उसमें देंस फार्मिंग की जा रहे हैं और सामान लोग से अगर आप रोह भाकुरनें जो हमारा इंडियन मेजर कार्थ इनको पालने के लिए निजी भून पर तालाब जमारा और इसके लगा निजी तालाब भी बनवाएं और इनके पास तालाब और इनके पास चाथ वर्स की अवद सेज तो यह आल लाइन आवेदन कर सकते हैं और इसमें भी संट साथ हजार की इसमें नाव और जाल और लाइफ जेकट इसमें को क्रे करना है जिसमें 140 परसंट की सब्सुरी देए तो यह सारी उजना है इसके लवा मच्वाद रुगटना भीमा भी कराया जा रहा है जो कि पांच लाव का प्रोजेक्ट है इसमें अगर अस्था यह पंगता आ जाती है तो धाय लाग का है और इनको इराज के लिए भी 25,000 रुपय का अंदान दे है इसके लामा किसान क्रेट कार्ड भी बनाए जा रहे हैं और हम सभी किसान भायों से रोद भी करेंगे कि किसान क्रेट कार्ड वह ज्यादा ताला मुद बन तक इनको किसान क्रेट कार्ड बनवाने में कोई बैंक को गारंटी कुछ देना नहीं तो सबसे बड़ी इनके पास यह सुद्धा मिल लगी है पट्टे के तालाब पर समझिए किसी सी बनना यह हमारे किसान भायों के लिए सासन की बहुत बड़ी महतोकान सी योजना हम कह सक है और इनके लिए बहुत हितकर होगा इसके लगा जो भी हमारी सबसेडी बेस योजना है वह भी कर सकते हैं और जनपद में और अपार्शुन्ती है कि कुछ हमारे बड़ी जो बड़े-बड़े हमारे तालाब है हम पट्टा भी करा रहे हैं इनका और मस्पालन पट्टा ज सर योजनाय तो तमाम चलती रहती हैं लेकिन ग्रामी अस्तर तक पहुंच नहीं पाती है आखिर कारण क्या रहता है देखिए चुकि पूर थोड़ा सा बताना चाहेंगे कि पूर में लोग मस्पालन की तरफ थोड़ा जुकाव कम था लेकिन वर्तवान में काफी साथ आविदन आए और 223 में हमारे पास जो है आविदन उस्तंख्या लगातार बढ़ती जा रहे हैं यहां तक कि पांसो आविदन पिछली वार हमारे पास जो पात्रा आविदन पाए गये पांस होते हला कि चार हजार आविदन आये थे चुकि जानकारी के वहाँ में या पास जमीन का लेखा जो खन्ना होने के कारण होने आविदन किया थे तो इसमें रिजेक्ट किये गया थे लेकिन इस बाद इस तरीकि कोई संभावना नहीं कि सभी को जागूत किया जा रहा है समाचार पत्रों के माध्यम से लोगों को जारहा था जानकारी देखरके हमारी इसका प्रिड में भी जाकर के तैसील में भी लोग संपर्थ कर रहे हैं और कभी भी किसी से भी कार दिवस में हमसे संपर्थ करके हमारे से संपर्थ करके यह जो है जानकारी प्राथ कर रहे हैं और इसमें आप लोगों का बहुत बढ़ा सभ्योग रहा है और हमारे जो किसा लग रहे हैं क्या फार्मेट लग रहे हैं और हमारे पोर्टल पर भी सारी चीजे दीए तो इसलिए आविदन नियुंतम चुटकून होंगे और इसमें लगाता है लोग जागरूप को रहे हैं और आविदन हो रहे हैं दो